नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्याज को हमें कैसे लगाना चाहिए, कब उसकी नर्सरी स्टार्ट करनी चाहिए और कब हमें पौधे को ट्रांसप्लांट करना चाहिए, क्या सही समय है, तो पूरी जानकारी लेंगे इस वीडियो में हम दोस्तों। इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहें। दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि एक भी कोई भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिस नहीं होनी चाहिए। मैं पूरी डिटेल में प्याज की नर्सरी से लेके और harvesting तक की पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। दोस्तों, आप प्याज की नर्सरी अक्टूबर लास्ट या नवंबर महीने में लगा सकते हैं, जो इसका सही समय होता है। नवंबर लास्ट तक आप प्याज की नर्सरी लगाना चाहते हैं तो ज़रूर लगा लें। और एक महीने में आपकी नर्सरी तैयार हो जाती है तो आप जनवरी फर्स्ट वीक और नहीं जनवरी फर्स्ट वीक में तो आप फरवरी पंद्रह फरवरी तक प्याज की बुआई अवश्य कर लें। यही इसका सही समय होता है। दोस्तों, प्याज की harvesting जो होती है वो अप्रैल मई मिड तक हो जाती है, आपकी प्याज बन के तैयार हो जाएगी। तो आपको समय मैंने बता दिया है कि किस टाइम पे आपको नर्सरी लगानी चाहिए और प्याज को पौधरोपण कब करना चाहिए। अब दोस्तों, हम बात करते हैं प्याज के लिए मिट्टी कैसी चाहिए। तो मिट्टी आपको चाहिए फिफ्टी परसेंट आप garden सॉइल ले लीजिए, थर्टी परसेंट काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट, जो भी कंपोस्ट आपके पास अवेलेबल हो। बाकी 10 से 15 परसेंट आप इसमें राइस हस्क मिला लीजिए, अगर आपके पास राइस हस्क नहीं है तो Cocopeat यूज कर लीजिए। उसके बाद जो बचे हुए दोस्तों 10 परसेंट बचे हुए हैं उसमें आप बोन मील, सरसों खली, नीम खली और कोई भी फंगिसाइड पाउडर थोड़ा ज़रूर यूज कर लें, ताकि ठंड के मौसम में मौसम में नमी से होने वाले फंगस जो मिट्टी में पैदा होते हैं उससे बचाया जा सके मिट्टी को। अब दोस्तों, जिस भी मिट्टी में, जिस Grow bag में आप प्याज को लगाना चाहते हैं, लगाने से एक दिन पूर्व उस मिट्टी को आप अच्छे से गीली कर लीजिए और अगले दिन जब आपकी मिट्टी हल्की ड्राई हो जाए तो इस प्रकार उसकी नीचे तक गुड़ाई कर लीजिए, मिट्टी को भुरभुरी कर लीजिए अच्छे से और उसको बराबर कर लीजिए। दोस्तों, प्याज लगाने के लिए आपको Grow bag की जो साइज़ चाहिए वो जितना प्लांटर आपका बड़ा हो उतना अच्छा है, गहराई उसकी ज़्यादा ना हो तो भी चलेगा। आठ इंच से आठ इंच की गहराई में अगर आप लगाते हैं प्याज तो बहुत ही अच्छी प्याज बनेगी आपकी उसमें। तो आप Grow bag का चयन ऐसा कीजिए जिसकी एरिया ज़्यादा हो, गहराई से हमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है कि हम एक एक फुट का गहराई लेते हैं या फिर उससे ज़्यादा लेते हैं, इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस प्रकार दोस्तों हमें क्या करना है, प्याज मिट्टी को नीचे तक करीब दो तीन इंच नीचे तक गुड़ाई कर लेनी है। और जो प्याज हमने नर्सरी लगाई है उससे, या फिर अगर आप मार्केट से लेके आते हैं प्याज की पौध, तो उसको ये प्याज हमें इस प्रकार आती है तो इसको हमें आधे पर से इसकी टिप काट देनी है।
क्योंकि दोस्तों जब पूरी प्याज हम साबुत लगाते हैं टिप सहित तो क्या होता है कि पौधे को ट्रांसप्लांट करने का जो ट्रांसप्लांट का शौक होता है, उसमें पौधा ऊपर से पत्तियाँ पीली पड़ती हैं या सूखती हैं तो उससे पूरे पौधे पे इफ़ेक्ट पड़ता है, असर पड़ता है। इसलिए हम ऊपर की टिप काट देते हैं ताकि जो पौधे की एनर्जी है वो नई ग्रोथ पे ज़्यादा हो। तो पौधा अपनी पूरी एनर्जी नई ग्रोथ पे फोकस करेगा। तो इस प्रकार हमने ऊपर की टिप काट दी है। अब हम एक एक पौधे को इस ग्रो बैग में अपने लगाएंगे। तो दोस्तों ये हमारी प्याज है। क्योंकि मैंने नर्सरी नहीं लगाई थी तो मैं मार्केट से लेके आया हूँ। अभी जनवरी का फर्स्ट वीक चल रहा है और थोड़ी हल्की हल्की बारिश भी हो रही है, तो मुझे ये बहुत ही सही समय लगा इसको प्याज की पौधरोपण करने की, क्योंकि इस समय अगर हम प्याज लगा देंगे तो बारिश और मौसम में नमी के चलते पौधा बहुत ही अच्छे से जड़ें इसकी मिट्टी में पकड़ लेंगी और ग्रोथ इसकी बहुत फास्ट होगी। तो इस प्रकार हम किसी टूल्स की मदद से या अपनी हाथ से ही इसमें बना लेंगे, होल कर लेंगे और हो, सभी होल्स में एक एक प्याज लगाएंगे। दोस्तों प्याज के बीज की गैपिंग आप कम से कम चार इंच की रखिएगा। अगर चार इंच से कम आप पौध, दो पौधों के बीच की गैपिंग रखते हैं तो उसमें प्याज भी, प्याज की जो साइज होगी प्याज के बल्ब की, वो भी छोटी रहेगी और आपको गुड़ाई करने में बहुत ही मुश्किल होगी। तो आप स्टार्टिंग में इस बात का ध्यान रखिए कि दो पौधे के बीच की गैपिंग कम से कम चार इंच की रखिए। तो इस प्रकार दोस्तों हमने एक डंडे की मदद से, लकड़ी की मदद से <clears throat> अपने मिट्टी में जगह बना ली है। और अब इस जो होल हमने बनाया है, इस होल में हम प्याज के पौधे जो हमने काट के रखे हैं उन्हें लगाएंगे। तो सभी होल में एक एक करके लगा लेंगे इसे और हल्के हल्के हाथों से दबा देंगे। देखिए दोस्तों उसमें प्याज की पौध को हमें लगा के हल्के हाथों से इस प्रकार दबा देना है, जिससे कि हमारी प्याज मिट्टी में अच्छी से लग जाए, पकड़ उसकी मजबूत बन जाए। दोस्तों होल थोड़ा गहरा ही रखिएगा। तो दोस्तों ये देखिए हमने सारे प्याज लगा लिए हैं। ये हमारा ग्रो बैग प्याज लग के हमारी रेडी हो गई है। अब हमने इसमें वाटरिंग कर देनी है। जब फर्स्ट टाइम हम आ, सारे प्याज लगाने के बाद इसमें वाटरिंग कर देंगे, अच्छे अच्छे से वाटरिंग कर देंगे, जिससे कि जो प्याज की रूट्स हैं वो मिट्टी में अच्छे से बैठ जाएं और उनको अपनी रूट्स को फैलने के लिए नमी मिल जाए। फर्स्ट टाइम दोस्तों वाटरिंग करेंगे अच्छी, उसके बाद फिर हमें वाटरिंग का ख्याल बहुत अच्छे से रखना है, क्योंकि प्याज में नमी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। जो प्याज के बल्ब हैं वो सतह पे ही रहते हैं, ऊपर ही, तो ज़्यादा पानी मिलने से वो बल्ब ख़राब हो जाएंगे, गल जाएंगे। तो आप इसमें नमी वाटरिंग तभी कीजिएगा जब ऊपर की लेयर आपको ड्राई नज़र आए। और दोस्तों प्याज में आप जब प्याज लगाते हैं तो पहले पंद्रह दिन तक कोई कंपोस्टिंग नहीं करनी होती है। उस जब नई लीव्स आ जाएं तब आप इसमें कंपोस्टिंग कीजिए और कंपोस्टिंग में आप वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट दे सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए लिक्विड कंपोस्ट देने की। दोस्तों <clears throat> पंद्रह दिन में एक बार इसकी अपने Grow bag की निराई और गुड़ाई अवश्य करें, क्योंकि अगर आप गुड़ाई नहीं करेंगे, ऊपर की सतह मिट्टी की अगर हार्ड हो जाती है तो भी हमारे प्याज के जो बल्ब बनते हैं, जो हमारी प्याज बनती है मिट्टी में, वो उसकी साइज़ हमें अच्छी नहीं मिलेगी, छोटी-छोटी साइज़ की रह जाएगी। तो इसकी गुड़ाई बहुत ही आवश्यक है। और साथ में आप इसमें जब भी वो कंपोस्टिंग करें तो इसकी गुड़ाई ज़रूर कर दें कंपोस्टिंग करने से पहले। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को सा, साझा करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।